Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप सब इस चैनल से नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़रूर लाइक किया करिए और इस चैनल को और ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। आज की ये क्लास यूपी पीजीटी 2002 का हल प्रश्न पत्र है। ये पार्ट वन है। आज टाइम नहीं था इसलिए आधे ही क्वेश्चन टाइप हो पाए हैं। ये पार्ट वन है। इसके आगे के जो क्वेश्चन हैं वो कल की वीडियो में आएंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हिंदू विवाह की एक आवश्यक शर्त है उपनयन, खितवा, सप्तपदी, कुल्लुक। हिंदू विवाह की एक आवश्यक शर्त है। पीबी काणे ने हिंदू विवाह के अंतर्गत किए जाने वाले उनतालीस प्रमुख अनुष्ठानों का उल्लेख किया है, जिसमें से कुछ निम्नलिखित हैं, जिसमें वागदान संस्कार, कन्यादान संस्कार, होम संस्कार, पाणिग्रहण संस्कार, अग्निपरायण संस्कार, अश्वारोहण संस्कार, लाज होम संस्कार, सप्तपदी संस्कार, ब्राह्मणों की उपस्थिति, वेद मंत्रों का उच्चारण, अग्नि को साक्षी मानना। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इतने संस्कार बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं और इसके जा इससे ज़्यादा भी संस्कार होते हैं, लेकिन क्वेश्चन में पूछा है हिंदू विवाह की एक आवश्यक शर्त क्या है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, सप्तपदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति परिवर्तन से तात्पर्य है। संस्कृत परिवर्तन से तात्पर्य है जीवन शैली में परिवर्तन, आविष्कार एवं खोज, उत्पादन विधियों में परिवर्तन, उपर्युक्त सभी। संस्कृत परिवर्तन से तात्पर्य है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेस्टरमार्क के अनुसार मनुष्य ने आरंभ में किस किस्म की विवाह प्रथा को अपनाया था? वेस्टरमार्क के अनुसार मनुष्य ने प्रारंभ में किस प्रकार की विवाह प्रथा को अपनाया था? ऑप्शन में है बहुपत्नीवाद, बहुविवाहवाद, एक पत्नीवाद, स्वच्छंद संभोगवाद। वेस्टरमार्क ने विवाह के पांच उद्देश्य बताए हैं। पहला है वैध संतानोत्पत्ति, दूसरा है परिवार की स्थापना, तीसरा है युवा अवस्था में भावनात्मक स्थिरता, चौथा है आर्थिक उत्तरदायित्व और पांचवा है सामाजिक उत्तरदायित्व। वेस्टरमार्क ने एक पत्नीवाद को विवाह का आधार माना है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोडा की श्रेणी है अनौपचारिक समाज, पारंपरिक समाज, आदिम समाज, स्वच्छंद समाज। टोडा एक जनजाति है। यह दक्षिण भारत की नीलगिरी पर्वत पर निवास करने वाली जनजाति है। यह आदिम समाज की श्रेणी में आता है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स वेबर द्वारा अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम था सकारात्मक दर्शनशास्त्र, अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र, मनुष्य बनाम राज्य, समाजशास्त्र के सिद्धांत। मैक्स वेबर द्वारा अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, अर्थशास्त्र एवं समाज। इनकी बुक भी है economy and society. Next question है, आजकल किसी व्यक्ति के सामाजिक मान का आकलन मुख्यतः किया जाता है पेशा द्वारा, जन्म द्वारा, भू संपत्ति द्वारा, आचार विचार की कोटि द्वारा। आजकल किसी व्यक्ति के सामाजिक मान का आकलन मुख्यतः किया जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, पेशा द्वारा, यानी कि व्यवसाय द्वारा। हार्टन एवं हंट ने कहा है, एक सामाजिक पद जिसे व्यक्ति अपनी इच्छा एवं प्रतिस्पर्धा के द्वारा प्राप्त करता है, अर्जित परिस्थिति के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक शोध की समस्या अध्ययन प्रणाली सहायता प्रदान करती है। कतिपय परिवर्तियों के बीच सहसंबंध स्थापित करने में, सामाजिक समस्याओं के निदान प्रस्तुत करने में, समाजोपयोगी नीतियों के निर्माण में, कुल मिलाकर अध्ययन के ढांचे को प्रदर्शित करने में। सामाजिक शोध की समस्या अध्ययन प्रणाली सहायता प्रदान करती है। सामाजिक शोध वह क्रमबद्ध तथा वैज्ञानिक अध्ययन विधि है जिसके आधार पर सामाजिक घटनाओं के संबंध में हम नवीन ज्ञान की प्राप्ति करते हैं या विद्यमान ज्ञान को विस्तृत या परिष्कृत करते हैं तथा विभिन्न घटनाओं के पारस्परिक संबंधों व उप, उपलब्ध सिद्धांतों की पुनः परीक्षा करते हैं। अर्थात सामाजिक घटनाओं या विद्यमान सिद्धांतों के संबंध में नवीन ज्ञान की प्राप्ति के लिए प्रयोग में लाई गई वैज्ञानिक विधि सामाजिक शोध है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, कुल मिलाकर अध्ययन के ढांचे को प्रदर्शित करने में। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने समाज संगठन में राज्य की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया है? James Joyce, Green, J S Mill, Edward.
किसने समाज संगठन में राज्य की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व दिया है? तो इसका राइट आंसर है option third, J S Mill. Next question है, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य समाज में वह स्थिति जिसके मूल्य में होता है। ऊंची आमदनी, उच्च कोटि का ज्ञान, वीरता मूलक कार्य, ऊंची जाति में जन्म। आरोपित प्रतिष्ठा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर, आरोपित प्रतिष्ठा मतलब प्रदत्त। ऑगबर्न एवं नीमकॉफ ने कहा है, ऐसे सामाजिक पद जो समाज द्वारा परिभाषित, व्यक्तिगत नियंत्रण से परे तथा अंततः समाज द्वारा ही सौंपे जाते हैं, प्रदत्त परिस्थिति के अंतर्गत आते हैं। प्रदत्त परिस्थितियों में, प्रदत्त परिस्थिति में लिंग भेद, आयु भेद, नातेदारी, जाति एवं प्रजाति, जन्म, शारीरिक विशेषताएं, ये सभी आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स मूलर का संबंध है प्रकृतिवाद से, अनुप्राणवाद से, निर्जात केंद्रवाद से, अध्यात्मवाद से। मैक्स मूलर का संबंध प्रकृतिवाद से है, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन सामान्यतः हुआ करते हैं निरर्थक, हिंसात्मक, एकदम अचानक, सतत। सामाजिक परिवर्तन सामान्यतः हुआ करते हैं, इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सतत। किंग्सले डेविस ने कहा है, सामाजिक परिवर्तन से हम केवल उन्हीं परिवर्तनों को समझते हैं जो सामाजिक ढांचे और प्रकार्यों में घटित होते हैं। और मैकाइवर एवं पेज ने कहा है, सामाजिक संबंधों में जब परिवर्तन होता है वही सामाजिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह में विच्छेदन के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार है? विजातीय विवाह की वजह से बंधनों का टूटना, अनुबंधी तरीके से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर देना, बहुपति विवाह पर रोक लगाना, अंतर्जातीय विवाह पर विधवा पुनर्विवाह को सामाजिक अनुमोदन दिया जाना। राइट आंसर क्या होगा इसका? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, अनुबंधी तरीके से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर दिया जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरीकरण के संयोजनात्मक सिद्धांत का संबंध है गैने, गैटल, के जुंग, मेरिल। तो नगरीकरण का संयोजनात्मक सिद्धांत गैने ने दिया है, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है।
संयोजनात्मक सिद्धांत गैने ने दिया है। सेक्टर सिद्धांत होमर हायट ने दिया है। बहुकेंद्रीय सिद्धांत हैरिस तथा उलमन ने दिया है। संयुक्त वृद्धि सिद्धांत गैरिसन ने दिया है। प्रतीकात्मक मूल्यों का सिद्धांत वाल्टर फिरेड ने दिया है। परिवहन सिद्धांत बेबर, बर्गेस, हयात और क्यूमन ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू कोड बिल द्वारा लड़कियों के कानूनी विवाह की उम्र को बढ़ाकर पंद्रह वर्ष किया गया था। वर्ष 1920 में, 1930 में, उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ छप्पन में। राइट आंसर इसका क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ उनतीस, सन उन्नीस सौ उनतीस। उन्नीस सौ उनतीस शारदा एक्ट अधिनियम के तहत लड़कियों की आयु पंद्रह वर्ष की गई थी। तो चूँकि इसमें ऑप्शन उन्नीस सौ उनतीस नहीं है तो ऑप्शन उन्नीस सौ तीस को टिक कर सकते हैं, लेकिन इसका राइट आंसर उन्नीस सौ उनतीस है। और उन्नीस सौ उनतीस में हरविलास दास शारदा के प्रयास से पंद्रह वर्ष की गई थी। इसमें उन्नीस सौ अठहत्तर में, उन्नीस सौ अठहत्तर में संशोधन करके ये आयु अट्ठारह वर्ष कर दी गई थी। लड़कों की इक्कीस वर्ष और लड़कियों की अट्ठारह वर्ष कर दी गई थी। तो इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस पद्धति के तहत जातिगत क्रम परंपरा में ऊपर उठने के लिए कोई जात किसी उच्चतर जात की आदतों, परंपराओं एवं अनुष्ठानों को अपनाती है, उसे कहा जाता है आत्मसातीकरण, संस्कृतिकरण, विलयीकरण, अभिज्ञानीकरण। तो इसका राइट आंसर होगा संस्कृतिकरण। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। संस्कृतिकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवास ने दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरेटो के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा लोमड़ी किस्म के अभिजन का उदाहरण है? औद्योगिक तानाशाही, यूरोपियन लोकतंत्र, हिटलरी तानाशाही, राजनीतिक लोकतंत्र। लोमड़ी किस्म के अभिजन का उदाहरण है राजनीतिक लोकतंत्र। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार जीवधारी प्राणी की तरह समाज का विकास सरल से जटिल रूपों में होता चलता है? मॉर्गन, स्पेंसर, विकासवादी, डार्विन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, स्पेंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिता की बहन की पुत्री के साथ विवाह है sororate, paternal cross cousin marriage, endogamy, hypogamy. इसका राइट आंसर होगा option second, paternal cross cousin marriage. Next question है, सामाजिक गतिशीलता से तात्पर्य है सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की ऊर्ध्वमुखी गति, सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की अधोमुखी गति, सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की क्षैतिजीय गति, उपर्युक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन फोर, उपर्युक्त सभी। सोरोकिन ने गतिशीलता के, सामाजिक गतिशीलता के दो प्रकार बताए थे, उदग्र गतिशीलता और क्षैतिज गतिशीलता। क्षैतिज गतिशीलता यानी कि समरेखी सामाजिक गतिशीलता और उदग्र गतिशीलता इस, इसके इन्होंने दो, उदग्र गतिशीलता के इन्होंने दो भाग किए हैं, ऊर्ध्वगामी गतिशीलता और अधोगामी गतिशीलता। तो इसका और चारों, ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, राइट आंसर ऑप्शन फोर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार सामाजिक क्रम विकास की कुंजी क्या है? सामाजिक अनुकूलन, प्राकृतिक चयन, सामाजिक चयन, सामाजिक संस्था। हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार सामाजिक क्रम विकास की कुंजी क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, प्राकृतिक चयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने लक्षित किया कि मानव समाज तीन चरणों यथा जंगलीपन, बर्बरपन एवं सभ्यपन से होकर गुजरती है? Auguste Comte, John sir John Marshall, Arthur की मॉर्गन। राइट आंसर है इसका Morgan, option four right answer है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉनीज के अनुसार पड़ोस है एक किस्म का आदिम समूह, समुदाय, गेसेलसॉफ्ट, सामाजिक समूह। टॉनीज के अनुसार पड़ोस, टॉनीज ने पड़ोस को समुदाय के अंतर रखा है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत है एक अंतर्निष्ठ आचरण, मनुष्य की व्यक्तिगत कुल परंपरा, अर्जित आचरण, उपर्युक्त में से कोई नहीं। संस्कृत है एक, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, अर्जित आचरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक प्रतियोगिता है? ईरान इराक युद्ध, एक सौंदर्य प्रतियोगिता, मेरठ में हुआ सांप्रदायिक संघर्ष, मोहन बागान एवं मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब के बीच फुटबॉल मैच। इनमें से कौन एक प्रतियोगिता है? प्रतियोगिता का जन्म तब होता है जब लक्ष्य सीमित हो और उसे प्राप्त करने वाले अनेक प्रतियोगी हिस्सा लिए हों। इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर, मोहन बागान एवं मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब के बीच फुटबॉल मैच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके संदर्भ में विजातीय विवाह को सजातीय विवाह माना जा सकता है? गोत्र, सपिंड, प्रजाति, प्रतिष्ठा। किसके संदर्भ में विजातीय विवाह को सजातीय विवाह माना जा सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, गोत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित के सही जोड़े बताइए। समाज में व्यवहार करने के मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरीके, रिवाजों को निर्दिष्ट करने की एक सामान्य अभिव्यक्ति, दैनिक जीवन व्यवहार के ढांचे और वर्ग के सदस्यों की क्रियाकलाप की सामान्य साधारण आदतें। ऑप्शन दिया है two one three four, four three two one, three one four two, one two three four. इसका राइट आंसर होगा समाज में व्यवहार करने के मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरी, तरीके, ये मैकाइवर ने ये परिभाषा दी है। ऑप्शन सेकंड, रिवाजों को निर्दिष्ट करने की एक सामान्य अभिव्यक्ति, ये परिभाषा ऑकबर्न ने दी है। और दैनिक जीवन व्यवहार के ढांचे, ये परिभाषा गिलिन एवं गिलिन ने दी है। और वर्ग के सदस्यों के क्रियाकलाप की समान साधारण आदतें, ये परिभाषा है र्यूटर एवं हार्ट की। Two one three four, option first इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृसत्तात्मक परिवार प्रथा मानी जाती है मुसलमानों द्वारा, ब्राह्मणों द्वारा, भीलों द्वारा, केरल के नायरों द्वारा।
मातृसत्तात्मक परिवार प्रथा केरल के नायरों में पाई जाती है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी औद्योगिक समाज का ढांचा होता है नियो लोकल निवासगढ़ ढांचा, बाई लोकल निवासगढ़ ढांचा, पैट्री लोकल निवासगढ़ ढांचा, मैट्री लोकल निवासगढ़ ढांचा। इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रिंसटन ने अपनी पुस्तक इंडस्ट्रियल Sociology में औद्योगिक समाज की परिभाषा देते हुए लिखा है, जहां मशीन मनुष्य की स्थापन प्रतिनिधि बन जाती है तथा समाज की संगठनात्मक एवं नियंत्रणात्मक व्यवस्था औपचारिक हो जाती है, वह समाज निसंदेह औद्योगिक समाज हो जाता है। इस औद्योगिक समाज में नियो लोकल निवासगढ़ ढांचा होता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह शिशु उत्पादन एवं अनुरक्षण हेतु अनुबंध है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई? Emile Durkheim, McDougall, Malinowski, Westermarck. ये परिभाषा दी है मैलिनोवस्की ने। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सुमेलित करना है, सुमेलित कीजिए। ड्यूमा, डबल डे, सैडलर, गिन्नी। एक तीन चार दो, तीन एक दो चार, चार तीन एक दो, दो चार एक तीन। तो इसका राइट आंसर होगा ड्यूमा ने सामाजिक केशिकत्व का सिद्धांत दिया है और टॉमस डबल डे ने पथ्य सिद्धांत दिया है। सैडलर ने सैडलर ने घनत्व सिद्धांत दिया है और गिन्नी ने चक्रीय सिद्धांत दिया है। ड्यूमा ने सामाजिक केशिकत्व सिद्धांत दिया है, डबल डे ने पथ्य सिद्धांत दिया है, सैडलर ने घनत्व सिद्धांत और गिन्नी ने चक्रीय सिद्धांत। इसका राइट आंसर है one three four two, one three four two option first right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम विकसित होने वाले बर्बर प्रथा कौन सी थी? पशु बलि, शत्रु का रक्त शत्रु का रक्त पीना, मानव बलि, नरभक्षिता। सर्वप्रथम विकसित होने वाली बर्बर प्रथा कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, शत्रु का रक्त पीना। महाभारत में भी भीम ने दुर्योधन का वध करके उनका रक्त पिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन मानदंडों को तोड़ने पर कोई विधिवत दंड मिलता है उन्हें कहा जाता है रिवाज, लोकरीत, विवाह कानून।
जिन मानदंडों को तोड़ने पर कोई विधिवत दंड मिलता है उससे कानून कहते हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पति शब्द से तात्पर्य है प्रतिष्ठा, भूमिका निर्माण, भूमिका भूमिका निष्पादन। पति शब्द से तात्पर्य है, राइट आंसर है इसका ऑप्शन फर्स्ट, प्रतिष्ठा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति के अंतर्गत शामिल है समाज में पद दलित वर्ग, राष्ट्रपति के आदेश के तहत भारतीय संविधान में शामिल जातियां, जन्म से अस्पृश्य हिंदू जातियां, आर्थिक रूप से समाज के कमजोर वर्ग। राइट आंसर क्या होगा? अनुसूचित जाति के अंतर्गत शामिल है तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, राष्ट्रपति के आदेश के तहत भारतीय संविधान में शामिल जातियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित के सही जोड़े बताइए। पुनर्लुवन परिवार मॉर्गन, पूर्वाभिमुखी परिवार वार्नर, अति लघु परिवार जिमरमैन, दाम्पत्य एवं समरक्त परिवार राल्फ लिंटन। ऑप्शन दिया है one two three four, one three four two, two three four one, three one four two. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पुनर्लुवन परिवार ये मॉर्गन ने दिया है, पूर्वाभिमुखी परिवार ये वार्नर ने दिया है, अति लघु परिवार जिमरमैन ने दिया है और दाम्पत्य एवं समरक्त परिवार ये राल्फ लिंटन ने दिया है। One two three four, option first is right. Next question है, झोपड़पट्टी की पहचान है रहन सहन की अमानवीय स्थितियाँ, वहाँ के निवासियों के विभिन्न अपराधों में संलग्न रहना, नैतिक मूल्यों की कमी, खराब आर्थिक दशा। झोपड़पट्टी की पहचान है तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, रहन सहन की अमानवीय स्थितियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदग्र गतिशीलता में शामिल है घट रही प्रतिष्ठा, घट रही या बढ़ रही प्रतिष्ठा में से कोई भी, बढ़ रही प्रतिष्ठा इनमें से कोई भी नहीं। उदग्र गतिशीलता के सोरोकिन ने दो दो भाग किए थे, ऊर्ध्वगामी और अधोगामी, तो इसमें ऑप्शन सेकंड राइट आंसर होगा, घट रही या बढ़ रही प्रतिष्ठा में से कोई भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्थान से जाकर दूसरे स्थान पर बस जाने वाले व्यक्ति कहलाते हैं शरणार्थी, कंजर, अप्रवासी, प्रवासी। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर बस जाने वाले व्यक्ति प्रवासी कहलाते हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार में गिरावट अथवा आर्थिक तंगी और मुद्रास्फीति की वजह से पनपने वाली बेरोजगारी कहलाती है। व्यक्तिपरक बेरोजगारी, अकस्मात बेरोजगारी, चक्रीय बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी। व्यापार में गिरावट अथवा आर्थिक तंगी और मुद्रास्फीति की वजह से पनपने वाली बेरोजगारी चक्रीय बेरोजगारी कहलाती है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य युग में परिवार निष्पादित करते थे शैक्षणिक कार्य, आर्थिक कार्य, धार्मिक कार्य, सभी। मध्य युग में परिवार ये सभी कार्य निष्पादित करते थे। Option first, option four right answer है। परिवार के कार्यों को निम्न भागों में बांटा गया है, जिसमें है शास्त्रीय कार्य और शारीरिक कार्य, आर्थिक कार्य, धार्मिक कार्य, राजनीतिक कार्य, शैक्षिक कार्य। शास्त्रीय कार्य में यौन संतोष, संतानोत्पत्ति, प्रजातीय निरंतरता। शारीरिक कार्य में आता है शारीरिक रक्षा, बच्चों का पालन पोषण, भोजन की व्यवस्था, आवास तथा कपड़े की व्यवस्था। आर्थिक कार्य में आता है उत्तराधिकार का निर्धारण, उत्पादन इकाई, श्रम विभाजन, आय तथा संपत्ति की व्यवस्था। इसके अलावा धार्मिक कार्य हैं, राजनीतिक कार्य हैं और शैक्षिक कार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कानून के अंतर्गत आता है? हाइपोगैमी, पॉलीगैमी, सपिंडा एंडोगैमी, गोत्र एंडोगैमी। कानून के अंतर्गत हाइपोगैमी आता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। हिंदू विवाह वैधता अधिनियम उन्नीस सौ उनचास एवं हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में अनुलोम एवं प्रतिलोम विवाह दोनों को ही वैध बना दिया गया है। अनुलोम विवाह को हाइपरगैमी और प्रतिलोम विवाह को हाइपोगैमी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्खीम के मतानुसार आत्महत्या की व्याख्या होती है सांस्कृतिक कारणों द्वारा, शारीरिक कारणों द्वारा, मनोवैज्ञानिक कारणों द्वारा, सामाजिक कारणों द्वारा। तो दुर्खीम समाज को ही सब कुछ मानते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सामाजिक कारणों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र की क्रियात्मक शाखा के विकास क्रम को सही क्रम में सजाइए। Auguste Comte, Spencer, Malinowski, R Brown. समाजशास्त्र की क्रियात्मक शाखा के विकास क्रम को सही क्रम में बताना है। तो सबसे पहले अगस्त कॉम्टे आते हैं, फिर स्पेंसर आते हैं, उसके बाद मेलिनोवस्की और फिर ब्राउन।
इसका राइट आंसर है, यहाँ पर कोट होना चाहिए था लेकिन कोट यहाँ पर मेंशन नहीं हो पाया है। तो ये चारों ही मैच हैं, इनका क्रम एकदम सही है। सबसे पहले अगस्त कॉम्टे, फिर स्पेंसर, फिर मैलिनोवस्की और फिर ब्राउन। ये चारों ही मैच है एकदम, तो इसमें कूट नहीं है। तो one two three four right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपराध अपरिहार्य एवं सामाजिक जीवन का एक सामान्य पहलू है, यह विचार किसने व्यक्त किया था? Durkheim, Spencer, Mandelbaum, Caesar Lombroso. अपराध को सामाजिक जीवन का सामान्य पहलू दुर्खीम ने माना है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति चोरी है इस तरह की तीखी आलोचना करने वाले चिंतक कौन है? प्रोधो, मैकियावेली, मैकलेनन, जैक्स। तो इसका राइट आंसर है Proudhon, option first right answer है। प्रोधो ने कहा है संपत्ति चोरी है। हॉबहाउस के अनुसार संपत्ति का अर्थ वस्तुओं पर मनुष्यों के नियंत्रण से है, ऐसे नियंत्रण से है जो समाज द्वारा मान्यता प्राप्त होता है तथा जिसे सामान्य जिसे समाज मान्य और मूल्यवान समझता है। ये हॉबहाउस ने कहा, परिभाषा दी है संपत्ति के संबंध में। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन था, समय न होने की वजह से पूरा क्वेश्चन टाइप नहीं हो पाया। तो आज की क्लास बस यहीं तक। आई होप आप सबको ये क्लास पसंद आई होगी। क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा लोगों तक इस चैनल को शेयर कर दीजिए। Thank you.